गुड मॉर्निंग गाइस, स्वागत है दोबारा से आप सभी का Study Service में। और उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और आपकी जो स्टडी है वो बिल्कुल अच्छे से चल रही होगी, क्योंकि जैसे जैसे टाइम कम बचता है स्टूडेंट थोड़े से स्ट्रेस में आने शुरू हो जाते हैं। तो आपने बिल्कुल स्ट्रेस नहीं लेना है, आपने बिल्कुल भी जो है टेंशन नहीं लेनी है एग्जाम की, क्योंकि आपको क्या है कि आपको बीएड पोर्शन मैं यहाँ पे करवा रही हूँ। आप इस पे विश्वास रखिए और अच्छे से जो है लास्ट तक मेरे साथ जो है लास्ट यूनिट के लास्ट टॉपिक तक हम साथ में रहेंगे। तो आज जो है हम अपनी थर्ड यूनिट करने वाले हैं। दो यूनिट हमारी बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है, बहुत ही अच्छी बात है कि आपने देख ली है। और जिसने नहीं देखी है, पहली बार इस पे आ रहे हैं, तो प्रीवियस वीडियो जरूर देखिए प्लेलिस्ट में जाकर के, क्योंकि ट्वेंटी मार्क्स बहुत ज्यादा होते हैं, बिल्कुल लाइटली मत लीजिए। तो आपने जो है डेली साथ में जो है मेरे साथ कॉन्सेप्ट करने हैं और फिर हम जो है इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे, आज तो वैसे मैं इसी के साथ आपको लास्ट में क्वेश्चन भी करवाऊँगी, कॉन्सेप्ट करवाऊँगी, लास्ट में आपके लिए क्वेश्चंस होंगे, तो वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाएँगे। तो आप ऐसा करिए कि वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले जो है आप सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और फिर दोबारा से वीडियो देखने पे आइए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज के कॉन्सेप्ट को। तो ये जो है अगर आप कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश पीजीटी की तैयारी तो unit number three BEd portion जो ट्वेंटी मार्क्स का आने वाला है उसी से रिलेटेड आज हम करने वाले हैं। यूनिट नंबर थ्री का जो फर्स्ट टॉपिक है आपका वो है आपका कम्युनिकेशन। वो कौन सा टॉपिक है? कम्युनिकेशन। कि संचार से रिलेटेड हम बात करेंगे आज कि कम्युनिकेशन जो है वो क्या होता है। देखो बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, व्हाट क्या है, कहाँ पे, व्हेन, वाई, हु, हाउ, ये सब क्या है, कम्युनिकेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं हमारे माइंड में ना, कि कैसे कम्युनिकेशन करें, क्यों करें, है ना, कौन करेगा कम्युनिकेट, क्या होगा कम्युनिकेशन, या फिर कहाँ पे होगा कम्युनिकेशन। तो ये सब जो है आपके मन में क्वेश्चंस आ रहे होंगे। तो एक एक करके मैं सबका आंसर दूँगी और साथ में कॉन्सेप्ट क्या है आपका, पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो है communication skills and its use, यानी कि इसके जो है कहाँ कहाँ पे प्रयोग किए जाते हैं। तो अकॉर्डिंग टू एजुकेशन देखेंगे कि कहाँ पे जो है हम कम्युनिकेशन का यूज करते हैं। और आज सबसे अच्छी बात ये है कि आज की जो आपके लिए वीडियो है उसमें जो है आपको बाइलिंगुअल है, ठीक है जी, तो आपको लिखने में भी दिक्कत नहीं होगी। तो वैसे पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये संचार जो होता है या कम्युनिकेशन जो होता है ये कैसी प्रक्रिया है। तो एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से हम क्या करते हैं, अपने विचारों को शेयर करते हैं, एक्सचेंज करते हैं। किस चीज को एक्सचेंजिंग होती है? आपके अनुभवों की, आपके जो एक्सपीरियंस है उनकी, इंफॉर्मेशन की, आइडिया की, ओपिनियन की, सेंटिमेंट्स की, थॉट्स की, फीलिंग्स की।
सिंपल सी बात कहूँ, जैसे मुझे आपसे कोई बातचीत करनी है, मेरे मन में कोई विचार आ रहे हैं या मुझे आपको कुछ बताना है, ठीक है, मैं अपनी भावनाओं को व्यक्त करना चाहती हूँ, अपने विचारों को, मेरे माइंड में बहुत सारे विचार आ रहे हैं और मैं चाहती हूँ आपको बताऊँ, तो वो जो मैं आपको बताऊँगी विचार या जो भी विचार हमारे होंगे वो क्या है, कैसे बताऊँगी, कम्युनिकेट करूँगी अपने विचारों को, है ना, उसी को क्या कहते हैं, कम्युनिकेशन कहते हैं। तो कम्युनिकेशन के लिए जो है जरूरी है कि कोई ना कोई भाषा भी होनी चाहिए, कोई ना कोई उसके लिए क्या होगी, भाषा भी होगी। तो एक दूसरे से जब हम विचार विमर्श करते हैं, अपनी बातें बताते हैं, वही क्या होता है, कम्युनिकेशन होता है। मतलब एक बत, बताता है, दूसरा उस चीज को सुनता है। मतलब एक सेंडर होता है, दूसरा रिसीवर होता है। कि अगर मैं अपनी बात बता रही हूँ तो मैं अपनी बात आप सेंड कर रही हूँ आपको, आप अगर मेरी बात को सुन रहे हैं तो आप रिसीव कर रहे हैं। जैसे क्या होता था पहले जो है, हम क्या करते थे, मैसेज करते थे ना फोन पे, जो छोटे छोटे फोन आते थे तो हम कहते मैसेज सेंड, उसमें लिखा जाता था मैसेज सेंड हो गया। फिर दूसरे को होता था रिसीव्ड, मैसेज रिसीव्ड हो गया, है ना। तो एक सेंड करता था, दूसरा क्या करता था, उसको रिसीव करता था। वो क्या हो रही थी, कम्युनिकेशन हो रही है ना। तो वही संचार होता है आपका। बाकी हिंदी में भी यहाँ पे लिखा गया है, वही सेम है जो मैंने आपको बता दिया है। अब देखो ये वर्बल भी हो सकती है, नॉन वर्बल भी हो सकती है, ठीक है जी। तो ये वर्बल भी हो सकती है और नॉन वर्बल भी हो सकती है। चलिए तो अब जो है देखते हैं, इतना तो आप समझ चुके हैं कि कम्युनिकेशन क्या होती है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हमारे पास जो है ये साइकोलॉजिस्ट आते हैं, डेल है, और 1961 में जो है इन्होंने जो है क्या बोल रखा है कि ऑडियो वीडियो एड के बारे में बता रखा है। Newton of audio video aid and instrumental technology define communication as the sharing of ideas and feeling mood of आपके म्यूचुअलिटी। तो यहाँ पे क्या बोलते हैं कि ये जो है संचार को क्या बोल रखा है कि अपने भावों को, विचारों को व्यक्त करने के लिए या साझा करने के लिए इन्होंने क्या बोला है, ऑडियो वीडियो एड बता रखी है। दूसरा इंस्ट्रूमेंटल टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रखी है कि ये, अब मैं इनके आपको याद होगा, शायद आपको याद ना हो क्योंकि आपको पता नहीं अब आपने पढ़ा है पहले या नहीं पढ़ा है। तो ये जो है ना इन्होंने क्या दे रखे हैं, इन्होंने जो है अपना कोन ऑफ एक्सपीरियंस बता रखा है। कोन ऑफ एक्सपीरियंस का जो है कॉन्सेप्ट इन्होंने दे रखा है। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मैं आपको बता देती हूँ कोन ऑफ एक्सपीरियंस में क्या बोल रखा है कि एक व्यक्ति होता है जो लर्निंग एक्टिविटी की बात करता है, दूसरा क्या करता है, पीपल क्या करते हैं, लर्निंग आउटकम्स करते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने जो है लगभग सा, सात आठ सब्जेक्ट जो है बता रखे होंगे, थ्री पार्ट्स में जो है डिवाइड कर रखा है। ये देखिए डिफाइन लिस्ट डिस्क्राइब एक्सप्लेन बता रखा है, डेमोन्स्ट्रेटिव अप्लाई प्रैक्टिस बता रखा है, एनालाइज डिफाइन क्रिएटिव इवेल्युएट बता रखा है। फिलहाल आपको ये नहीं पढ़ना है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इन्होंने ये कोन ऑफ एक्सपीरियंस दे रखा है, ठीक है, जिसमें हिंदी में कहें तो क्या क्या बता रखा है। इन्होंने कहा रियल डायरेक्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं, ठीक है, आयोजित कृत्रिम अनुभव होते हैं, डेमोन्स्ट्रेटिव होते हैं, एग्जीबिशंस होती है कम्युनिकेशन की, विजुअल सिंबल्स होते हैं, रेडियो रिकॉर्डिंग होती है, वर्बल सिंबल्स होते हैं एक्सेट्रा। तो ये सब चीजें जो है इन्होंने यहाँ पे यही सब चीजें जो है इन्होंने बता रखी है, ठीक है जी। तो ये आपको थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि अगर कभी पूछ लिया जाए कि कौन ऑफ एक्सपीरियंस की बात किसने की है, तो आपको पता होना चाहिए कि डेल्स ने जो है इसके बारे में बात कर रखी है। बाकी आपको इसे जो है अपने बीएड पोर्शन के हिसाब से इनको इन स्टेजेस को याद नहीं करना है, क्योंकि सिर्फ आपको पता रखना है। अगर आप एमए एजुकेशन के होते या नेट देते या सेट देते तब आपको जो है इनको डिटेल में पढ़ना था। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब हम आ जाते हैं अपने कॉन्सेप्ट पे। अब हमारा कॉन्सेप्ट क्या है कि प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन क्या है। प्रोसेस ऑफ कम्युनिकेशन क्या है कि जो आपका संचार है उसके क्या प्रोसेस रहता है। तो उसके लिए जो है छह तरह के स्रोतों की बात की गई है या सिक्स टाइप के जो है कंपोनेंट्स बता रखे हैं। कितने टाइप के? सिक्स टाइप के। और बोला गया है it is a two way process. क्या होता है, मैंने पहले स्टार्टिंग में क्या कहा कि मान लो एक व्यक्ति ये है, दूसरा व्यक्ति ये है, ठीक है, ये क्या है, टू वे प्रोसेस है, मतलब एक सेंड करेगा मैसेज, है ना, अपनी बात को सेंड करेगा, दूसरा क्या करेगा, उसी को रिसीव करेगा। ये क्या है, टू वे प्रोसेस है। ये मतलब हो गया सेंडर और रिसीवर हो गए, ठीक है। तो क्या करते हैं, involving interaction between two और मोर पर्सन। हो सकता है टू और मोर पर्सन भी हो सकता है, तीन चार को भी आप मैसेज भेज रहे हैं, कन्वे कर रहे हैं, है ना, तो वो भी क्या है आपका कम्युनिकेशन है। इसके कितने कंपोनेंट्स होते हैं, तो सिक्स कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, या कहें एलिमेंट्स हैं। हिंदी में भी आगे दे रखा है, टेंशन मत लीजिए, आपको हिंदी में भी जो है पूरा बताया जाएगा। In general any process of the communication. चलिए नंबर वन क्या, सोर्स ऑफ कम्युनिकेशन और the sender of the message. तो पहला क्या है कि क्या होता है इसमें, सबसे बड़ा स्रोत क्या है, जो मैसेज को सेंड करने वाला है, जो अपनी बात को कहने वाला है, उसको हम कहेंगे सेंडर। दूसरा क्या है, कंटेंट ऑफ कम्युनिकेशन है, ठीक है जी। तीसरा क्या है, मीडिया और चैनल हो सकता है इसका कंपोनेंट। फिर है एक रिसीवर, तो जो जिसको ये प्राप्त होगा। फिर है रिस्पॉन्स करेगा उस मटेरियल का या फीडबैक देगा। फोर्थ है फैसिलिटेटर और बैरियर ऑफ कम्युनिकेशन। फिर जो है फैसिलिटेटर होते हैं या फिर कहें कि कोई बैरियर्स आया है तो वो हमें पता चलता। तो छह स्टेप हैं इसके, या फिर कहें सिक्स कंपोनेंट है हमारे कम्युनिकेशन स्किल के।
इसके प्रोसेस जो रहता है वो सिक्स टाइप में रहता है। अब मैं आपको ये हिंदी में बता देती हूँ हिंदी वालों को, क्योंकि हमारे पास जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ होती है वो हिंदी मीडियम की है। तो संचार की प्रक्रिया जो है दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में बातचीत से जुड़ी होती है, दोनों तरफ होता है संचार। छह इसके घटक हैं, कौन कौन से? संचार का स्रोत या संदेश भेजने वाला, ठीक है, मैसेज भेजने वाला, यानी कि एक जो आपको बात कर रहा है, जैसे मैं अभी आपको बता रही हूँ तो मतलब मैं सेंडर हुई, ठीक है। दूसरा, मेरे संदेश की आपके लिए क्या सामग्री है, मैं क्या बात कह रही हूँ, क्या मैं अपने इमोशन शेयर कर रही हूँ, क्या मैं जो है आपको कुछ इंफॉर्मेशन भेज रही हूँ, या फिर मेरे कोई विचार है जिसको मैं शेयर कर रही हूँ। फिर तीसरा है मीडिया या संचार माध्यम, तो इसके लिए मीडियम हो सकता है, हो सकता है मीडियम मतलब आप किस चीज से उस चीज को बता रहे हो। अभी जो मैं आपको बता रही हूँ, मैं आपको जो है यूट्यूब के थ्रू आप मुझे जान रहे हैं, सुन रहे हैं, मेरी इन चीजों को पहुंच रही है मेरी चीजें। हो सकता है जो माध्यम है, कई बार हम जो है फेसबुक के माध्यम से सुनते हैं, ठीक है, चीजों को जानते हैं, न्यूज के माध्यम से, तो वो क्या है, माध्यम की बात की गई है कि कोई ना कोई मीडियम होगा। देखिए कैसे बन रहा है ये सर्कल, सेंडर होगा, ठीक है, सेंडर के बाद जो है इसमें जो आपने लिखना है वो कंटेंट होगा, कंटेंट के बाद जो है इसका मीडियम होगा, ठीक है जी, तीन स्टेप हो गए। फिर है संचार प्राप्त करता होगा, मतलब यानी कि रिसीवर होगा, जो चीजों को रिसीव करेगा, जिस तक ये चीज पहुंचेगी। अभी आप जो है मेरी इस बात को पहुंचाने के पहुंचने के लिए जो है आप रिसीवर है, मेरी बात आप तक पहुंच रही है, आप रिसीवर है, मैं सेंडर हूँ। फिर प्रतिक्रिया सामग्री, फिर आपकी क्या होगी, इसके प्रति जो है आपकी प्रतिक्रिया होगी, आप किस तरह से रिएक्ट करते हैं, तो आपकी होगी प्रतिक्रिया यानी कि आपका रिएक्शन। फिर आपका है संचार की सुविधा प्रदान करने वाला या बाधक, या तो हो सकता है आपको जो संचार मैंने आपको बताया है या कम्युनिकेट मैंने किया है वो आपको अच्छा लगे, या फिर हो सकता है कि आपके किसी लाइफ में वो बाधा डाल रहा हो, तो यानी कि रिस्ट्रिक्शंस भी हो सकते हैं। तो इस तरह से जो है ये आपके छह एलिमेंट्स हैं, सिक्स जो है आपके तत्व हैं या घटक है, तो ये भी आपको पता होने चाहिए। चलिए, तो आई होप कि यहाँ तक तो आपको अच्छे से क्लियर जो है वो हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, लास्ट तक बने रहिए क्योंकि लास्ट में हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। ये देखिए, यही वो सर्कल था जो मैंने आपको अभी समझाया। देखिए क्या था यहाँ पे, ये सर्कल बन रहा है एक आपका, जो मैंने अभी आपको सिक्स एलिमेंट पीछे बताए वही है ये। क्या है यहाँ पे, सबसे पहले जो है हमने कहा, हमने क्या किया, यहाँ पे सोर्स होते हैं हमारे पास, फिर हम मैसेज भेज रहे हैं, फिर एक रिसीवर है, रिसीवर को जो है बात डिकोड हो रही है, फिर एनकोड होगी, फिर वो चैनल तक जाएगी। तो ये जो है क्या है, छह तरह का जो है आपका वही चीजें हैं, सिक्स एलिमेंट की ही यहाँ पे बात की गई है। तो यहाँ इमेजेस के थ्रू बताया गया है, वहां मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया। फिर देख लेते हैं कि जो कम्युनिकेशन है ये तो आपको पता चल गई कि क्या है।
कम्युनिकेशन स्किल के लिए जो है देखिए बहुत सारी चीजें होती हैं, आप अपनी स्किल्स को जो है कैसे बढ़ा सकते हैं कम्युनिकेशन की। हो सकता है आप बहुत ही अच्छे से कम्युनिकेट करते हो, एज अ टीचर जो है आपको इस कम्युनिकेशन स्किल जो है वो आपके लिए कहाँ कहाँ प्रयोग होगी, क्योंकि हम टीचर के हिसाब से ही देखेंगे अभी, है ना, क्योंकि हमारा जो है टीचर के हिसाब से ही देखा जाएगा तो इसका प्रयोग कहाँ पे करेंगे हम। स्टूडेंट्स के साथ कम्युनिकेट करने के लिए जो एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल का होना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि हो सकता है हमें स्टूडेंट को समझना हो, स्टूडेंट की प्रॉब्लम सॉल्व करनी हो, नेगोशिएशन करना हो, है ना, किसी भी रिलेशन को स्टार्ट करने के लिए जो है कम्युनिकेशन स्किल का होना अच्छा होना जरूरी है। फिर आपको जो है किसी भी चीज को कंसर्न करने के लिए, एक्सप्रेस करने के लिए कम्युनिकेशन का होना जरूरी है। फिर इसका यूज होता है आपका कोई इशू है तो उसको रिसॉल्व करने के लिए, किसी को कॉन्ग्रेचुलेशन करने के लिए, कोई प्रॉब्लम आ गई, कंफ्लिक्ट आ गए हैं तो उसके लिए मोटिवेशन करने के देने के लिए अपने दोस्तों को, कोई प्लान बनाया उसको जो है वेंचर करने के लिए, है ना। तो ये सब जो है आपके यूजेस ऑफ कम्युनिकेशन है। तो जो भी चीजें अगर मान लो अगर कम्युनिकेशन ना होती या मुझे कम्युनिकेशन मेरे में स्किल ना होती तो मैं अपनी बात आप तक नहीं पहुँचा पाती, है ना। आप में अगर कम्युनिकेशन स्किल नहीं होगी तो आप अपनी बात दूसरे इंसान तक नहीं पहुँचा पाएँगे। तो आप समझते हैं कि कम्युनिकेशन स्किल का जो है कितनी ज्यादा जो है यूजेस है, यानी कि इसका जो है कहाँ कहाँ पे प्रयोग होता है। एज अ टीचर आप बच्चों को समझेंगे, बच्चों को समझाएँगे और अपनी बात उन तक रखेंगे तो कम्युनिकेशन स्किल जो है लर्निंग में भी होना बहुत ज्यादा जरूरी है एज अ टीचर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है क्वेश्चंस है, क्वेश्चंस करेंगे क्योंकि छोटा टॉपिक है तो मैंने सोचा साथ में क्वेश्चंस भी कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, which of the following is a barrier to effective communication. आपने बताना है कि जो एक इफेक्टिव यानी कि एक प्रभावशीली जो संचार होता है, प्रभाव मतलब एक बहुत ही अच्छा इफेक्टिव जो प्रभाव प्रभावी जो संचार होता है या इफेक्टिव जो कम्युनिकेशन होता है उसमें बैरियर क्या आता है। Number one information richness, second clarity of message, third है एक्टिव लिसनिंग, फोर्थ है कल्चरल डिफरेंसेस। तो देखो इंफॉर्मेशन रिचनेस भी नहीं होगा क्योंकि अगर सब तक इंफॉर्मेशन पहुँच रही है तो वो बैरियर कैसे हो सकता है, है ना। तो इसका मतलब ये नहीं होगा। क्लैरिटी, अगर आपको उस चीज में क्लैरिटी है जो आप बोलने जा रहे हो या बताने जा रहे हो तो वो भी आपके लिए बैरियर नहीं हो सकता। बैरियर का मतलब बाधक नहीं हो सकता है। फिर है अगर आप सुनने में लिसनिंग में अच्छे एक्टिव हो तब भी वो बाधक नहीं हो सकता है। तो बाधक क्या होगा, कल्चरल डिफरेंस। क्या होगा, कल्चरल डिफरेंस जो है वो इसका राइट आंसर होगा। वो आपके जो है कम्युनिकेशन, इफेक्टिव कम्युनिकेशन में क्या होगा, बाधक होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the information which is transferred to the receive has to be interrupted, this process is called. आपने बताना है कि कोई ऐसी सूचना है या इंफॉर्मेशन है जिसे आप ट्रांसफर कर रहे हैं किसी रिसीवर को, पहुँच रही है वो ट्रांसफर हो करके और वो इंटरप्ट हो जाती है किसी प्रोसेस की वजह से, तो उसे क्या कहते हैं? एनकोडिंग, डिकोडिंग, ओपनिंग या क्लोजिंग। तो ये आपके लिए है आज का क्वेश्चन, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है आज का आपके लिए है, आपने इसका कमेंट करके जो है मुझे आंसर बताना है ताकि मैं ये समझूं कि आपने यहाँ तक तो एटलीस्ट वीडियो को देखा है, ठीक है, आपने क्लास को जो है यहाँ तक देखा है और मैं समझ आऊँगी कि आप मेरी बाकी भी सारी क्लासेस लगाते हो। तो ये क्वेश्चन आपके लिए है, आप जरूर बताएँ मुझे इसका आंसर कॉमेंट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the message may be misinterrupted because of. तो कोई भी संदेश है वो मिस इंटरप्ट हो जाता है किस वजह से? बैरियर की वजह से, डिस्टोरिन, हाँ, डिस्टोरिनस की वजह से, डिस्ट्रैक्शन की वजह से या नॉइस की वजह से। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आंसर? बैरियर। बैरियर की वजह से। अगर कोई मैसेज जो है अगर उसमें कोई बाधक आ जाते हैं तभी वो हमारा मिस इंटरप्टेड हो जाता, अदरवाइज ऐसी कोई सिचुएशन होती नहीं है। तो यहाँ पे बैरियर जो है वो आपका सही आंसर आ जाएगा option number one. Next question है in oral communication. In oral communication जैसे मान लो मैं आप बात कर रहे हैं, ठीक है, तो oral communication there is a possibility in immediate dash reaction, response, reflection, reset. तो यहाँ पे क्या होता है ऑरल कम्युनिकेशन में क्या पॉसिबिलिटी रहती है कि रिस्पॉन्स आपको आ जाता है उसी टाइम जो है आपको क्या मिल जाता है, रिस्पॉन्स मिल जाता है। तो यहाँ पे ये सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास लिसनिंग। लिसनिंग मीन्स यानी कि जो आप सुन रहे हैं, ऐसा संदेश जो आप सुन रहे हैं, listening means learning through conversation. तो लिसनिंग जो भी हमारी हो रही है इसका मतलब है हम ऐसी कन-, आ, मतलब हम क्या कर रहे हैं, लर्निंग कन्वर्सेशन के थ्रू जो है लिसनिंग अपनी जो है कर रहे हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर वन है इवेल्युएटिव, अच्छा हाँ, ऑप्शन नंबर टू है एप्रिशिएटिव और थर्ड है डायग्नो डायलॉजिक और फोर्थ है इम्पैथेटिक। तो यहाँ पे जो सही हो जाएगा थर्ड जो है सही हो जाएगा और यहाँ पे आंसर लिखा भी गया था। तो इस तरह से जो है ये आपका क्वेश्चंस था। आई होप कि आपको जो है आज की क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की क्लास अच्छी लगी है थोड़ा छोटा टॉपिक था तो मैंने सोचा कि अब जो आने वाली क्लासेस हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग क्लासेस होने वाली हैं, तो साथ में आपको क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे लास्ट में अब। और जैसे ये टॉपिक कंप्लीट होते चलेंगे, हम स्टार्टिंग से जो है फर्स्ट टॉपिक से जो है दोबारा से जो है क्वेश्चंस करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो आपने जो है Study Service के साथ बने रहना, वीडियो को जरूर लाइक करें। जैसे ही आप लाइक करते हैं मुझे मोटिवेशंस मिलती है और भी वीडियोस बनाने के लिए। और आप जानते हैं अभी तक कोई भी हिमाचल प्रदेश में ऐसा चैनल नहीं होगा जो आपको डेली लाइव क्लासेस जो है प्रोवाइड करवा रहा होगा और पूरा ए टू जेड आपको सिलेबस करवाएगा अच्छे से, वो भी स्क्रीन में। तो बहुत सारे चाहे क्योंकि पेड इंस्टीट्यूट होते हैं, हमारा भी ऐसा नहीं है कि हमारा भी जो Online coaching अकेडमी है, लेकिन फिर भी जो है मैंने आपके लिए सोचा है कि आपको ये मैं बिल्कुल आपको जो है फ्री ऑफ कॉस्ट करवाऊंगी। तो बहुत ही कम ऐसे जो है इनिशिएटिव लेते हैं, तो मैं तो ये कहूंगी कि आपकी मोटिवेशंस की वजह से ही मैं ये सब चीजें कर पाई हूँ। अदरवाइज पूरे डे के अंदर जो इतना शेड्यूल हेडेक शेड्यूल होते हैं कि टाइम नहीं मिल पाता है, लेकिन आप सब इतना लाइक और कमेंट करते हैं तो मुझे और भी ज्यादा मोटिवेशन मिलती है। शाम को जब आप मेरी हिमाचल की क्लास नौ बजे देखते हैं तो जब आप इतने सारे लाइव आते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है और मैं और भी मोटिवेट हो जाती हूँ कि आपके लिए मैं और भी बहुत सारी चीजें करूँ। तो पेपर वन के लिए हिमाचल प्रदेश की क्लासेस जो है शाम को आप देख सकते हैं, मेरे साथ लगवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें कि कंसेप्चुअल लेना चाहते हैं हिंदी, इंग्लिश, हिमाचल और साथ में जीके, तो वो आप हमारा पेपर वन के लिए कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, वो आपको Study Service ऐप पे मिल जाएगा। सो वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के साथ।